नौजवान साथियों, आज पूरे देश के अंदर किसानों को मारने की पूरी तैयारी बन चुकी है।
कृपया लाइक ज़रूर करें।
हमारे देश के अंदर आज 90 परसेंट किसान किसान हैं, यानी कि 100 करोड़ जनसंख्या जो है इस देश के अंदर किसानों की है। यही सरकार है मोदी सरकार। जब 2014 में चुनाव चल रहा था तो इन लोगों ने कहा था कि जब हम सत्ता में आएंगे तो किसानों के अच्छे दिन आएंगे, जब हम सत्ता में आएंगे तो मजदूरों के अच्छे दिन आएंगे। मैं बताना चाहता हूं कि इन अच्छे दिन के ख्वाब में हम जैसे लोगों ने भी भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया था, क्योंकि हम सोचते थे कि स्वामीनाथन आयोग की जो रिपोर्ट है अगर वह लागू हो जाएगी तो जो देश के अंदर किसान हैं, इन किसानों की आय जो है वह दुगुनी हो जाएगी, क्योंकि ये लोग कहते थे कि हम किसानों की आय दुगुनी करेंगे। लेकिन स्थिति इतनी बदतर हो गई है कि आज पूरे देश के अंदर किसानों की जो लैंड है, किसानों की जो जमीन है, उसे ये छीनना चाहते हैं और जब इसे ये ठीक से छीन नहीं पा रहे हैं तो आज स्थिति ये हो चुकी है कि ये जो है आज यूरिया आप देखे होंगे कि आज पूरे देश के अंदर आज यूरिया नहीं मिल पा रही है। किसानों को खेत में फसल डालने के लिए यूरिया नहीं मिल पा रही है। और ये लोग ये कहे थे कि भाइयों या बहनों, हम ऐसी यूरिया लाए हैं, हम नीम लोपित यूरिया लाए हैं। अब आज के बाद यूरिया का ब्लैक नहीं होगा, यूरिया फैक्ट्रियों में नहीं जाएगी, यूरिया कारखानों में नहीं जाएगी, यूरिया सिर्फ खेत में जाएगी। लेकिन उसके बावजूद भी आज यूरिया कहाँ चली गई है? दो सौ बासठ रुपए वाली यूरिया, जो कि महज दो सौ बासठ रुपए में बोरी यूरिया मिलती थी, आज वह यूरिया आपको साढ़े चार सौ रुपए बोरी मिल रही है। और वह शिकायत जो है एसडीएम से भी हो रहा है, तहसीलदार से भी हो रहा है, डीएम से भी हो रहा है, लेकिन इसका जो रिजल्ट है जीरो है। क्योंकि आज सत्ता में जो अधिकारी बैठे हैं वह सरकार के इशारे पर बैठ करके बंदर बांट कर रहे हैं। किसानों की जमीन छीनने की तैयारी हो रही है, यानी कि आज अडानी को जमीन कैसे दिया जाए, अंबानी को जमीन कैसे दिया जाए, यानी खेती को जब पूरे तरीके से घाटे का सौदा बना दिया जाए और उसके बाद यह जमीन दे दिया जाए अडानी और अंबानी को। यही स्थिति है कि आज डीएपी जो है पंद्रह सौ रुपये बोरी कर दी गई है और जो यूरिया है वह सबसे पहले नीम लेपित के नाम पर इसका रेट तीस रुपये बोरी बढ़ा दिया गया था और उसके बाद पाँच किलो चोरी भी कर लिया गया, यानी एक बैग से पाँच किलो निकाल लिया गया। यानी आज सत्ता में जो बैठे लोग हैं, आज चोरों की सरकार चल रही है, लुटेरों की सरकार चल रही है, डकैतों की सरकार चल रही है। यही कारण है कि आज जो किसान है वह मरने के लिए मजबूर हो चुका है। आज कहीं भी खाद नहीं मिल पा रही है और जो भी किसान आज यूरिया लेने जाता है, अगर उसको साढ़े चार सौ में यूरिया मिल भी जाती है तो दुकानदार कहता है किसी को बताना मत, नहीं तो मिलेगी भी नहीं।
यानी इतनी चोरी, इतनी डकैती, और सारे लोगों को पता है। जितने क्रांतिकारी साथी देख रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि आप अगर किसानों के कि कैमरे से हम दंगाइयों की पहचान करेंगे, यानी वहां कैमरे में जो है पहचान कर रहे थे, और आज खुले में यूरिया बेची जा रही है। ढाई सौ रुपए की यूरिया दो सौ तिरसठ की आज साढ़े चार सौ में बिक रही है, लेकिन बाबा का कैमरा बंद है, बाबा का कैमरा दिखाई नहीं दे रहा है। किसान मर रहा है। अगर किसान मरेगा, गरीब मरेगा, मजदूर मरेगा, तो बाबा का कैमरा काम नहीं करता है। लेकिन जब धर्म की आड़, जब धर्म के नाम पर उन्माद करना होता है तो बाबा का जो है कैमरा काम करता है। आप लोग लोगों को जोड़ते जाइए, आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग लोगों को जोड़ते जाइए। तो आज जो उत्तर प्रदेश के अंदर और दिल्ली केंद्र सरकार जो चल रही है, ये पूरी तरीके से गरीबों को मारने की तैयारी में है। आप लोगों ने देखा होगा 2014 में कि क्या भाषण दिया जा रहा था कि 2022 तक भाइयों या बहनों, 2022 तक एक भी गरीब देश में नहीं बचेगा। तो लोग क्या सोचते थे कि सब हम अमीर हो जाएंगे, सारे लोग अमीर हो जाएंगे, सारे लोग करोड़पति हो जाएंगे। रिक्शा वाला भी बोलता था कि हमारे भी अच्छे दिन आने वाले हैं। लेकिन इतना बढ़िया अच्छे दिन आया कि मुंबई में रिक्शा चलाने वाला जो कि दूसरे को पैदल नहीं चलने देता था, खुद रिक्शा पे लेकर के ढोता था, आज वह आदमी जो है पैदल चल के अपने घर पहुंच गया। यही किसान जो अनाज का डेढ़ा मांग होती थी कि अनाज का जो है डेढ़ा दाम मिले हमें, और यही लोग कहते थे कि हम सत्ता में आके स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करेंगे। और आज स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करना तो दूर की बात थी, आज जो गेहूं अठारह सौ रुपए में बिकता था, आज उसका खुला मार्केट पंद्रह सौ रुपए हो गया है। पंद्रह सौ रुपए खुला मार्केट हो गया है। और जो यूरिया थी ढाई सौ की यूरिया आज पाँच सौ में बिक रही है और खुलेआम बिक रही है, धड़ल्ले से बिक रही है। इसलिए मैं ये गुजारिश करूंगा कि ये सत्ता में बैठे जो चोर हैं, इन चोरों को जब तक नहीं हटाया जाएगा तब तक किसानों का दिन सही नहीं आएगा। और मैं ये कहना चाहता हूं कि जब किसान ठान लेता है तो सत्ता बदलने में देर नहीं लगती है। आज जो देश का किसान है उसकी हालत जो है बद से बदतर हो चुकी है। ये सरकार उनकी जमीनें छीनने की तैयारी कर रही है। तो आज पूरे देश के अंदर जितने भी किसान हैं, मैं सभी किसानों से अपील करूंगा कि इस सरकार को आने वाले समय में इसे उखाड़ फेंकना है। और जो अंधभक्त ये कह रहे हैं कि 2000 खाते में आता है, 2000 खाते में आता है, अंधभक्तों, गोबर भक्तों, गंध भक्तों, जरा हिसाब लगा लो उसका। मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूं कि 2000 तुम्हारे खाते में तो आता है, लेकिन डीएपी का रेट तुमने देखा? जो एक हजार रुपए में डीएपी मिलती थी वो पंद्रह सौ में मिल रही है। अगर एक किसान अपने खेत में पांच बोरी डीएपी डालता है तो उसका कितना बड़ा नुकसान हुआ। और यूरिया दो सौ रुपए की यूरिया, ढाई सौ रुपए की यूरिया आज पाँच सौ में बिक रही है और तुम लोग लगाम नहीं लगा पा रहे हो।
प्लीज़ किसान भाई एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कीजिए, कृपया एक लाइक ज़रूर कीजिए, प्लीज़ वन लाइक।